हाय फ्रेंड्स, आज आपके साथ हम पकौड़े की दो रेसिपी शेयर करने वाले हैं और दोनों का टेस्ट बहुत ही शानदार होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने प्याज ले लिए हुए हैं, इसको छील कर इसका जो छिलका है हटा दिया है और पानी से साफ़ भी कर लिया है। तो चलिए अब इसको हम कट कर लेते हैं और इसको बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला मत कट कीजिएगा, एकदम मीडियम ही रखिएगा। ये देखिए, मोटा तो बिल्कुल नहीं कीजिएगा, पतला आप चाहे तो कर सकते हैं। अगर बहुत पतले रहेंगे ना तो फिर इसके लेयर भी अच्छे से नहीं आते हैं, वो बहुत गल से जाएंगे। तो इसी तरीके से प्याज को हम कट कर लेते हैं। वैसे जैसे रमज़ान के मौसम में आप ये सारे पकौड़े बनाकर खाएंगे आपको बहुत ही पसंद भी आएंगे और बनाने में भी काफ़ी आसान है। रमज़ान का महीना हो या सुबह नाश्ते में चाय के साथ बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं और बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये। तो सारे प्याज को हमने इसी तरीके से कट कर लिया है। इसके जो लेयर्स हैं वो बढ़िया से खुलकर आ गए हैं, देखिए। तो इसी तरीके से हमें प्याज को कट कर लेना है और साफ़ पानी से धुलने के बाद ही इसे कट कीजिएगा, कट करने के बाद इसे नहीं धुलना है। तो अब हम एक बोल में इसको शिफ्ट कर लेते हैं। तो प्याज की क्वांटिटी कम ज़्यादा जितने पकौड़े आपको बनाने हो ना उस हिसाब से कर सकते हैं। तो अब इसमें ऐड करते हैं बेसन। तो बेसन यहाँ पर हमने पतला वाला लिया है, इसको छान कर ले, मतलब बारीक वाला बेसन है। तो एक बड़े चम्मच के जितना हमने डाला है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। चम्मच की साइज़ जो है वो काफ़ी बड़ी थी, नॉर्मल चम्मच से तीन से चार चम्मच लगेगा। और एक छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल देते हैं। तो जितना तीखा आपको पसंद हो उस हिसाब से डालिएगा। और धनिया की पत्ती भी मिक्स कर देंगे इसमें। और थोड़ा सा इसको क्रिस्पी क्रिस्पी और क्रंची बनाने के लिए ऐड कर देते हैं सूजी। अगर आपके पास सूजी नहीं है ना तो चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। और सूजी आप यहाँ पे चम्मच की साइज़ मेरी काफ़ी बड़ी है तो हमने एक ही डाला है, आप दो से तीन चम्मच सूजी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसको ना मिक्स करते जाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा वरना अगर ये गीला हो जाएगा ना तो अच्छे से नहीं बनेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से ये मिक्स हो चुके हैं। बेसन बहुत ज़्यादा मत डालिएगा वरना फिर बेसन का ही टेस्ट आएगा। तो चलिए अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे हम फ्राई करने के लिए सरसों का तेल लिए हैं। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, जो भी आप पसंद करते हों। तो तेल को पहले अच्छा गर्म कर लें, फिर इन पकौड़ों को ना हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, जिससे कि ये बढ़िया से फ्राई हो जाएंगे, जो कि खाने में भी काफ़ी अच्छे लगेंगे। तो इसी तरीके से सारे पकौड़े को थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करेंगे वरना फिर ये जल्दी से जल जाएंगे और क्रिस्पी भी नहीं होंगे। और सूजी डालने से ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी लगते हैं आपको। अगर आपने कभी इस तरीके से नहीं बनाया है तो एक बार डालकर देखिएगा सूजी को, बहुत अच्छे लगेंगे। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं और ये लीजिए हमारे जो pyaz ke pakode हैं वो बनकर हो गए हैं रेडी। देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बने हुए हैं। खाने में इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अलग होता है। तो चलिए अब दूसरी रेसिपी भी देख लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं, जिसको पील ऑफ कर लिया है, यानी कि छिलका हटा लिया है और पानी से साफ़ भी कर लिया है। तो अब इसकी जो कटिंग है ना वो इस तरीके से कट कर लेंगे। आप चाहें तो जो चिप्स कटर होता है उससे भी कट कर सकते हैं।
या फिर हाथ से कट करेंगे ना तो ये देखिए, इसकी जो थिकनेस है ना बहुत ज़्यादा मोटा पतला नहीं रखना है, मीडियम ही रखिएगा। तो आलूओं को हमने अच्छे से कट कर लिया है, एक बार फिर से इसको साफ़ कर लेते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो मत कीजिए, क्योंकि हमने छीलने के बाद भी इसको साफ़ किया था। तो चलिए फिर से एक बार हमने इसको धुल लिया है पानी से और अब हम ले लेते हैं बेसन। तो यहाँ पर हमने बेसन को अच्छे से छान कर लेना है। तो चम्मच की साइज़ काफ़ी बड़ी है तो उस हिसाब से बड़े चम्मच से दो चम्मच, नॉर्मल चम्मच है तो चार से पाँच चम्मच बेसन लेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं, एक छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और आप चाहें तो आप इसमें थोड़ी सी अजवाइन भी डाल सकते हैं। धनिया की पत्ती कट करके डाल देते हैं और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हम थोड़ा सा पतला सा घोल बना लेंगे। घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत कीजिएगा और इसको, इसमें जो लम्स हैं वो बिल्कुल नहीं होने चाहिए, इसीलिए आप इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा। तो आपके पकौड़े काफ़ी फूले फूले से बने, आपको कोई मीठा सोडा भी नहीं डालना पड़े तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसे बढ़िया से फेंटिएगा पाँच से सात मिनट के लिए, जिससे जो बेसन है ना अच्छे से फेंट जाएगा, थोड़े से एयर इसमें आ जाएँगे तो आपके जो पकौड़े हैं वो बहुत ही अच्छे से फूले फूले बनेंगे। तो बेसन अच्छे से फेंट चुका है, अब इसमें आलूओं के टुकड़े को इस तरीके से डालेंगे और तेल हमने चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए। और ये इसकी कोटिंग देखिए तो इसकी जो कोटिंग है ना मतलब बेसन जो है वो बहुत पतला मत रखिएगा, थोड़ा सा गाढ़ा रहेगा। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी रखेंगे ना तो वो भी खाने में अच्छा नहीं लगेगा, बेसन का टेस्ट ज़्यादा आएगा। और इसे फ्राई करने के लिए हमने सरसों का तेल लिया है, क्योंकि इसमें फ्राई किए हुए पकौड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो डालने के बाद तुरंत इसको टच नहीं करना है, जब ये थोड़े फ्राई हो जाएँगे तब इसको अच्छे से पलट कर हर तरफ से फ्राई कर लीजिएगा। बढ़िया सा कलर आ चुका है। तो चलिए सारे पकौड़े को इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो आलू और प्याज के ये दोनों पकौड़े अपने आप में बहुत ही गज़ब के लगते हैं। दोनों का जो टेस्ट है काफ़ी अलग होता है एक दूसरे से और खाने में सुपर टेस्टी लगते हैं। तो रमज़ान का महीना हो या चाय के साथ आप इसके खाना हो सुबह तो भी खा सकते हैं। बरसात या सर्दी के मौसम में कभी भी बनाइए खाइए, बहुत ही पसंद आएगा। तो हमारी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।